जय संविधान, जय भीम, महात्मा गांधी की जय, गोडसे मुर्दाबाद। 4 पीएम news network में आजकल एक बहुत बड़ा विषय है जिस पे मैं आप लोगों का ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं। एक बिना वजह के एक मुद्दा बनाया गया है और जिसमें भारतीय सभ्यता और संस्कृति की सारी परंपराओं को ताक पे रख दिया गया है। और मेरे जैसे अम्बेडकराइट ब्राह्मण सनातनी को की भावनाओं को ठेस पहुंची है, इसलिए मैं ये प्रस्तुति आपके सामने कर रहा हूं। देखिए, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा क्योंकि नाम लेने से डिफेमेशन होता है, लेकिन जो मैं संदर्भ लूंगा उससे आपको बात समझ में आ जाएगी। किसी की फोटो नहीं डलेगी। मैं ये 4 पीएम वाले जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा किसी की फोटो न ले ले, टैगलाइन में भी ध्यान रखें, किसी व्यक्ति का नाम ना हो, किसी महिला का नाम ना हो, किसी पुरुष का नाम ना हो। लेकिन जो बात मैं कहूंगा वो आप लोगों को समझ में आ जाएगी। पिछले 3-4 दिनों से एक बहुत बड़ा चर्चा का विषय है जिससे मेरी आत्मा को ठेस पहुंची है, मुझे कष्ट हुआ है और मेरी भावनाओं को ठेस पहुंची है। और आजकल भावनाओं को ठेस पहुंचना तो बड़ा महत्वपूर्ण मुद्दा है। एक बड़े हट्टे कट्टे मजबूत पत्रकार हैं, हट्टे कट्टे का मतलब काफी हट्टे कट्टे हैं, काफी मतलब काफी मोटे हैं, मोटे क्या मतलब, मतलब ठीक है, अच्छा स्वास्थ्य है उनका, अच्छा अच्छा वेट है। उन पत्रकार महोदय ने जो कि चुनाव के पहले, हरियाणा चुनाव के पहले बीजेपी के कटु आलोचक थे, india गठबंधन के प्रबल समर्थक थे, कांग्रेस के स्ट्रेटजी के मुरीद थे और हरियाणा के अंदर बाकी पत्रकारों की तरह, बाकी सेफोलॉजिस्ट की तरह वो कांग्रेस की सारी जो स्ट्रेटजीज थी उसके प्रशंसक थे। और जब चुनाव के रिजल्ट्स आ गए और बिल्कुल चुनाव पलट गया, जहां बैलेट पेपर में कांग्रेस जीती, एग्जिट पोल में कांग्रेस जीती, पहले 2 घंटे कांग्रेस जीती और उसके बाद अचानक पाला पलटा, पासा पलटा और भारतीय जनता पार्टी को एब्सोल्यूट मेजॉरिटी मिल गई। तो उन्हें तो एब्सोल्यूट मेजॉरिटी मिली, लेकिन अभी तक मैं बहुत बड़े सेफोलॉजिस्ट की बात नहीं सुन रहा हूं। उन्होंने किसी ने नहीं कहा, सेफोलॉजिस्ट ने नहीं कहा कम से कम कि भाई एग्जिट पोल का मतलब होता है जब वोट देके आदमी निकल रहा है वोटर, तो साइंटिफिक मेथोडोलॉजी से, टूल से ये पता चला जाए उसने किसको वोट दिया। ये एग्जिट पोल होता है, ये प्री पोल नहीं होता जिसके बाद स्ट्रेटेजी बदली जाती है। एग्जिट पोल का मतलब सारी स्ट्रेटेजीज को इनकॉर्पोरेट कर लिया गया और रिजल्ट जो है वो एग्जिट पोल के हिसाब से होगा। 1-2% का डिफरेंस हो सकता है, यहां तो 6-7% का डिफरेंस हो गया। लेकिन किसी सेफोलॉजिस्ट ने अभी तक ये सफाई नहीं दी कि ऐसा क्यों हुआ। तो ये जो स्वस्थ बड़े हट्टे कट्टे पत्रकार हैं, इन्होंने अपने उत्साह में या अतिरेक में या सेंसेशनलिज्म को बढ़ाने के लिए एक प्रसिद्ध चैनल में, जिसमें तीन लोग कुल थे, जिसमें एक ये थे और बाकी दो बड़े प्रतिष्ठित पत्रकार थे, ये आरोप लगाया कांग्रेस पर। कांग्रेस के एक वरिष्ठ व्यक्ति पर जो केरला के रहने वाले हैं और राहुल गांधी, सोनिया गांधी के बड़े नजदीक हैं, और एक ऐसी महिला कैंडिडेट पर जो हरियाणा में चुनाव लड़ना चाहती थी और जिन्हें टिकट मिला। वहां तक तो बात ठीक थी कि भाई चलिए, एक ऐसी महिला को टिकट मिला जो चुनाव हार गई, जो चौथे नंबर पे रही, यहां तक कोई परेशानी की बात नहीं, ये दोनों फैक्ट है, टिकट मिला और चौथे नंबर पे आई। मैं किसी का संदर्भ नहीं ले रहा हूं, अपना मतलब निकालना है जो निकाल लीजिए, लेकिन मैं उनके जो उन्होंने रेफरेंस दिया उसके संदर्भ में बोल रहा हूं। लेकिन उन्होंने गलती ये की मेरे हिसाब से, एक टीचर के हिसाब से, एक सनातनी के हिसाब से, एक हिंदू धर्म को मानने वाले के हिसाब से, जिसने महाभारत पढ़ी है, जिसने रामायण पढ़ी है, जिसने मर्यादाएं पढ़ी हैं, कि किसी भी महिला का नाम लेके डायरेक्ट और इनडायरेक्ट उस पर आरोप नहीं लगाना चाहिए, उसके चरित्र पर तो बिल्कुल नहीं लगाना चाहिए, उसके इनकॉम्पिटेंस पे लगा लीजिए, उसकी कम एजुकेशन पे लगा लीजिए, एक तो उसके फीचर्स पे मत लगाइए, उसकी बॉडी शेमिंग मत कीजिए, लेकिन कैरेक्टर शेमिंग तो बिल्कुल मत कीजिए। चरित्र पे आरोप लगाना ये तो बिल्कुल दुर्योधन और दुशासन जैसा कर्म है। अच्छा, उन्होंने कांग्रेस के उस वरिष्ठ पदाधिकारी का नाम लिया और जिस महिला को टिकट मिला उसको महिला मित्र बताया, महिला मित्र। अब महिला मित्र, फिर उन्होंने कहा कि महिला मित्र इसलिए अपने वीटो का उपयोग करके उस महिला को टिकट मिला, वो चौथे नंबर पे आई, वो हार गई। भाई हारना जीतना तो लोकतंत्र में होता है, वहां तक तो बात सही है, लेकिन ये कहना कि वो महिला मित्र है इसलिए वीटो यूज किया, इसलिए उन्हें टिकट दिलाया, इसलिए एक गलत आदमी को टिकट मिल गया, एक गलत महिला को मिल गया, यहां मुझे समस्या है कि जब महिला मित्र विशेषज्ञ विशेषण का उपयोग आप कर रहे हैं, इसका माने आप किसी का कैरेक्टर एसेसिनेशन कर रहे हैं, जो मेरे ख्याल से सनातनी परंपराओं के विरुद्ध है। अच्छा, फिर उन्होंने और संदर्भ लिया कि जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी की वो बात कर रहे हैं, मुझे नहीं पता किस कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात कर रहे हैं, वहां पे बीजेपी के दो बार के जीते हुए विधायक हैं जो मंत्री भी थे। दूसरे नंबर पे एक ऐसी महिला थी जो कांग्रेस में रही हमेशा, कभी हारी कभी जीती। जब वो जीती तो उनको संसदीय सचिव बनाया गया, बड़ा पद दिया गया, महत्वपूर्ण नेता थी जी। लेकिन जब वो पिछला इलेक्शन हार गई तो वो बीजेपी में चली गई, अपनी निष्ठा बदल दी। वो गांधी को पूजने के बजाय गोडसे को पूजने लगी।
और जब उन्हें लगा कि बीजेपी में उनकी दाल नहीं गल रही है तो वो कांग्रेस में वापस आ गई। और ये भूल कर कि वो बीजेपी में गई थी तो उनकी निष्ठा डाउटफुल हो गई है। अब क्योंकि अच्छी कैंडिडेट थी, अच्छे वोट बैंक उनका था, क्योंकि कांग्रेस में आ गई थी तो वो समझती थी कि अब तो हमारा पेशा से अधिकार है कि हमें ही टिकट मिलेगा। और मैं अगर कांग्रेस का अध्यक्ष होता तो मैं भी उन्हें टिकट ना देता। भाई, जिसकी कांग्रेस विचारधारा से कोई निष्ठा ना हो, जो भारतीय जनता पार्टी में जा सकता हो, जिनकी विचारधाराएँ बिल्कुल विरुद्ध हैं, शिवसेना से बीजेपी में जाना, बीजेपी से शिवसेना में आना, कांग्रेस से एनसीपी में जाना, एनसीपी से कांग्रेस में आना एक अलग मुद्दा है। They have a same theme. अब प्रश्न यह है, दो लोगों के, दो महिलाओं के बीच में चुनाव करना है। एक वो महिला जिसको कांग्रेस ने उपकृत किया, टिकट दिया, जीती, हारी, संसदीय सचिव बनाया, वो बीजेपी में चली गई और फिर लौट के कांग्रेस में आ गई, उन्हें टिकट नहीं मिला। एक वो महिला, एक वो महिला जो कांग्रेस में यूथ कांग्रेस एनएसयूआई में जिसने काम किया, जिसके पिता विधायक रहे कांग्रेस के, परिवार पूरा का पूरा कांग्रेस के प्रति निष्ठावान रहा, जिसका पति आर्मी का एक सीनियर ऑफिसर है और आर्मी के अफसरों के प्रति हम लोगों के दिमाग में श्रद्धा होती है, वैसे भी श्रद्धा होती है। तीसरी बात, जिस व्यक्ति पे आरोप लगाया वो भी ब्राह्मण, जिस बिटिया पे आरोप लगाया वो भी ब्राह्मण, और अखिल स्वामी भी ब्राह्मण। ठीक है, मैं अम्बेडकराइट ब्राह्मण हूं, मैं सेकुलर सनातनी अम्बेडकराइट ब्राह्मण हूं, वो अलग मुद्दा है, लेकिन हूँ तो ब्राह्मण। अब ये ब्राह्मणों की भावनाओं को ठेस पहुँची। अरे आप चलिए किसी पदाधिकारी पे आरोप लगा दें, लेकिन उसके साथ किसी महिला को संबद्ध कर दें और डायरेक्टली इनडायरेक्टली पॉइंट आउट कर दें कि वो महिला कौन है, जिसका पति आर्मी में हो, जिसके पिता विधायक रहे हो कांग्रेस के, और जिसने कांग्रेस विचारधारा के लिए संघर्ष किया हो, अगर उस नई जनरेशन के बच्चे को प्रोत्साहित करने के लिए कांग्रेस उसे टिकट देती है जो चौथे नंबर पे आता है, तो अगली जनरेशन को तैयार कर रहे हैं। इस आदमी को टिकट नहीं दे रहे हैं, उस महिला को टिकट नहीं दे रहे हैं जिसने निष्ठा बदल ली थी और फिर निष्ठा बदल ली थी, बल्कि उसके बजाय वो उन्होंने उचित समझा उसको टिकट देना जो हार बशर्ते गई हो, लेकिन निष्ठा नहीं बदली, उसके परिवार ने निष्ठा नहीं बदली, और जिसका प्रतिष्ठा है उस क्षेत्र के अंदर। मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ, ना मैं पत्रकार का नाम ले रहा हूँ, ना वरिष्ठ पदाधिकारी का नाम ले रहा हूँ, महिला, लेकिन अगर मेरे परिवार के किसी लड़की पर या बिटिया पर इस प्रकार का आरोप लगा होता हुआ, परिवार की बिटिया है, भारत की बेटी है, कोई भी हो, विनेश फोगाट भी हो, कंगना रनौत भी हो, चाहे कंगना रनौत कुछ भी बोलती हो और बकवास करती हो, उटपटांग बातें करती हो, जलूल बातें करती हो, लेकिन मैं उनकी निंदा कर सकता हूं, उन्हें क्रिटिसाइज कर सकता हूं, लेकिन है तो बेटी, एक है तो महिला, तो मैं महिला का अपमान नहीं कर सकता। I will not quote any क्या कहते हैं वो कास्टिंग काउच का आरोप नहीं लगाऊँगा। और ये मोटे ताजे पत्रकार महोदय ने उनके कैरेक्टर एसेसिनेशन, कास्टिंग काउच, पता नहीं क्या क्या कोरिलेशन इंटर रिलेशन बता मारे। जबकि हुड्डा जी ने खुद कहा, शैलजा जी ने खुद कहा, जब हमारी हाईकमान की मीटिंग होती है, शैलजा जी भी होती हैं, हुड्डा जी भी होते हैं, राहुल भी होते हैं, खड़गे साहब भी होते हैं, सारे वरिष्ठ पदाधिकारी होते हैं, सब अपना नाम बताते हैं, सबकी राय ली जाती है, लिस्ट बना के आते हैं, और किसी के पास वीटो पावर नहीं होती। वीटो पावर खड़गे साहब के पास होती है, या राहुल गांधी के पास होती है, या सोनिया गांधी के पास होती है। तो एक पर्टिकुलर कैंडिडेट में वहाँ तक तो ठीक है कि किसी ने कहा, मान लीजिए मैं किसी बिटिया का नाम रिकमेंड करूँ और वो रिकमेंड करूँ और वो इलेक्शन हार जाए, चौथे नंबर पे आ जाए, इसका मैंने कोई सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन का केस आप मुझ पे आरोप लगा सकते हैं उस बिटिया पे, चलिए मुझ पे लगा लीजिए, झेल लेंगे हम, पुरुष हैं। लेकिन किसी बिटिया जिसका पति आर्मी में हो, डिफेंस फोर्स में हो, जिसके पिता विधायक रहे, उसके कैरेक्टर एसेसिनेशन तो मैं नहीं सहन करूँगा। ये तो सनातन विरुद्ध है, ये तो द्रौपदी के चीरहरण वाली बात हो गई। आपने तो उस बच्ची का जीवन को कलंकित कर दिया। अब सब लोग उसका नाम ले लेके डिस्कस कर रहे हैं, कोई फोटो डाल रहा है वीडियो में, थंबनेल में फोटो डाल रहा है, उस कांग्रेस के बड़े पदाधिकारी की भी फोटो डाल रहा है और उन कैंडिडेट जो महिला कैंडिडेट्स हैं उनकी भी फोटो डाला है। इसका मतलब आप चरित्र हनन कर रहे हैं, क्रिमिनल डिफेमेशन कर रहे हैं। तो मेरी भावना को ठेस पहुँच रही है, सनातनी भावना को ठेस पहुँच रही है, ये उचित नहीं है। ये महिलाओं के साथ इस प्रकार का चरित्र हनन, क्योंकि पुरुषों के लिए सबसे आसान होता है महिलाओं के खिलाफ आरोप लगाना उनके चरित्र पर, और बेचारी बिटिया तड़प कर रह जाती है, मन महसूस के रह जाती है इन दुष्टों के, इन दुशासन दुर्योधनों से कैसे मुकाबला करे, क्योंकि वो भी नहीं कर पाई थी, द्रौपदी भी नहीं कर पाई थी, वो तो भगवान कृष्ण ने बताया था, बचाया था। तो हम सारे जो भारतवर्ष के, भारत की सभ्यता संस्कृति को प्यार करने वाले लोग हैं, सनातन और हिंदू धर्म को प्यार करने वाले लोग हैं, उनसे निवेदन करता हूँ कि सभी पत्रकारों से कहें, कैरेक्टर एसेसिनेशन करना है तो मर्द मर्द का करें, मर्द जो है औरतों पे उनका चरित्र हनन न करें, बेटियों के चरित्र हनन न करें, द्रौपदी का चीरहरण करके दुशासन और दुर्योधन न बने, वरना अच्छा नहीं है। कोई फोटो दे रहा है, कोई नाम ले रहा है, कोई इनडायरेक्ट रेफरेंस दे रहा है, और जो बिटिया जिसके खिलाफ भी इस प्रकार के आरोप लगाए जाएँगे, और पत्रकार चाहे कितना बड़ा पत्रकार हो, कितना मोटा ताजा पत्रकार हो, मैं उसका विरोध करूँगा, चाहे कोई कीमत उसके लिए चुकानी पड़े। नमस्कार, धन्यवाद और प्रणाम।